हालो गाइस कैसे हुआ आप लोग उमीद है आप सब लोग बढ़िया होंगे तो आज है 19 माई 2024 से 36 गड़ से जितने भी महतपोना करेंटा फेर बनते हैं उसको इस वीडियो में हम देखेंगे और साथ ही इस वीडियो का पीडियेप आप हमारे टेलिग्राम चैनल से जुड़ मेगावाट फ्लोटिंग सोलर प्लांट कहां लगाया जाएगा चार ओप्सन दिये गया है भिलाई बालको बभनपूर मैन पाट इसका राइट एंसर हो जाएगा ए भिलाई में ठीक है कितना मेगावाट लगाया जाएगा तो 15 मेगावाट ठीक है या 15 मेगावाट फ्लोट सोलर प्रांट लगाए जाएगा अब भिलाई में लगाए जाएगा और भिलाई किस जिले से संबंधीत है तो भिलाई दुर्ग जिले से शंबंधीत है अब दुर्ग की बात आई है तो दुर्ग के बारे में कुछ important factor देखते हैं दुर्ग की स्थापना 1906 मुख्याला दुर्ग दुर्ग शिवनात नदी के किनारे बसा है और प्रदेश में बहने वाली सबसे लंबी नदी है शिवनात नदी प्रदेश में कितनी बहती है तो 290 किलोमेटर बहती है प्रदेश में शर्वदिक साक्षर जीला है तो दुर्ग जीला है ठीक है इनको भी आप याद रखिए है स्वर्गी हेमचन विश्विद्दार दुर्ग नाकपुरा ठीक है जैन तीर्थक तेईश्वे पावर्शनात मंदिर यहीं पर इस्थित है और सर्वदिक नगरी जनसंख्या जीला प्रदेश के दूसरा सबसे छुटा जीला है और यहीं पर उननीश सो पच्पन भिलाई इस्पास सेंत्र की स्थापना दूती पंचवर्शी युजना के तहत किया गया है और यहीं पर भिलाई इस्टिल प्लांट सिटी ग्यान की राजधानी चटिस गड़ की आर्थिक राजधानी भिलाई को भी कहा चलाया गजता है और यहीं पर 1965 एसी सिमेund ठीक है प्रद्थम सिमेund फेक्टरी जामूं कुल में इस्ती था वासुदेव चंद्रकार कांदेन विश्विद्याला यहीपर है और यहीपर है प्रथम पसू चिकिसक पशुपालन महाविध्याला अंजोरा ठीक है अंजोरा दूर्ग में इसी था है बिलाइस्ट आप्टिवर टेकलोजी पार का मेत्री गार्डन रूस और भारत की मित्रता का प्रतीख है इस कोस्टन से भी आप इतना इंपोर्टेंट फेक्ट को याद रखिए चलिए नेश्ट कोस्टन की ओर बढ़ते हैं नेशनल एम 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 ए राष्टी प्रतिवीता का आयोजन किया गया चार आपसंदिये गए हैं राइपूर बिलाजपूर दूर्ग सर्गुजा इसका राइट एंसर हो जाएगा ए राजधानी राइपूर में ठीक है राजधानी राइपूर में किया गया नेशनल एम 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 तो इंगलिस में लेखा है। इसको हिंदी में क्या है इसका नम तो मिक्स मारसल आठ ठीक है यहां रायपूर में आयोगीट किया गया। कब से कब तो आड से बारा माईं ठीक है इन चार दिन इसका आयोज़न किया गया और रायपूर में यहां किया गया है अब रायपूर की बात आई है तो रायपूर के बारे में कुछ important factor देखते हैं रायपूर की स्थापना दो नौंबर 1861 मुख्याला रायपूर रायपूर खारून नंदी के किनारे बसा है चादिश गडा की राजधानि अटल नगर नवा रायपूर 1862 में रायपूर को छथिस गड का समभाग बनाया गया उनिसंशव शर्शट में रायपूर को सबसे प्रतं और प्राचिन नगरणिगम बनाया गया। सिल्तरा प्रदेश का सबसे बड़ा आध्यवगिक विकास केंद्रा और यहीं पर है साइकल कॉंप्लेक्स एग्रो एक्सपोर्ट जोन और भानपुई में अप्रेल पार्क रोभाठा में मेटल पार्ग तिल्दा राइस कॉंप्लेक्स पॉली पार्क च्छतिसगड की इदनारायर सी हैं क्रिकेट स्टेडियम नागर जुन क्रस्ट्रक्षन हैद्राबाद द्वारा इसको निर्मित किया गया है प्रमुक संस्थान देखते हैं इन आइटी इन आइटी का पूरा नाम नेशनाल इस्टेट टेक्नोजी यह कहा है तो राइपुर में इस्थित है औल इंडिया मेडिकल संस्थान एम सीहीं पर इस्थित है आई आई एम राइपुर मेर्ट्स गुल्लू आरंग में इस्थित है पुर्खोती मुक्त गंज राज्य सरकार द्वारा चत्यजगर की प्राचीन संस्कृति को सहजे अंदर साने का प्रयास किया गया है और यहीं पर है चंद्रखुरी कोशलिया माता भारत का एक मात्र मंदिर जो हाटकेश्वर मंदिर रायपूर खारूड नदी के तड़ पर इस्थित है इस कोस्थन से भी आप इतना इंपोर्टेंट फेक्ट को याद रखिए हैं चतिस गड़ में एक मात्र मंदिर जहां राम लच्मड की मूचो वाली मूर्थियां इस्थापी थाए चार आपसन दिये गए हैं धमतरी, सुरजपूर, कभीर धाम, रायगड इसका राइट एंसर हो जाएगा सी कभीर धाम जिले में इस्थित है और यहां चतिस गड़ का एक मंदिर है जहां पर लच्मड और राम की जो मूर्थियां इस्थापी थाए उसमें क्या है मूछो का अंकित है ठीक है अब कवर्धाया कभीर धाम जिले में जाके आप इसको देख सकते हैं शत्तिजगर का एक मात्र जीला है और एक मात्र मंदिर यहीं पर है मंदिर अने को मिलेंगे लेकिन मूछ वाले जो मंदिर में मूर्तियां इस्थापित कवर्धाय कविर धामजिले में आपको देखने को मिलेगा चलिए रेष्ट कोस्चन की ओर बढ़ते हैं राज्य सरकार दुआरा बीज एक रेट कितने रुपए प्रती किलो से खरीदा जा रहा है 36 गण में कितना खरीदा जा रहा है चार आपसंद दिये गए हैं 30, 20, 44, 50 इसका राइट एंसर हो जाएगा 20 रुपिया क्या है प्रती किलो जो साल बीज है ठीक है जो साल बीज है उसका एक रेट ठीक है एक रेट जो बीज है उसको 20 रुपिया प्रती किलो की दर से सरकार खरीद रही है ठीक है ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा दोस्तों कमेंट मार्क्स में जरूर बताना यदि मेरे इस वीडियो से दिया आपको helpful मिला हो तब पेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक से और कमेंट थैंक्स पर वाचिंग इंडिया गाड़